जय हिंद दोस्तों, मैं विपिन कुमार आपका अपने YouTube channel web study point में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि आपको पता है, हम मैथ पढ़ा रहे हैं। मैथ में हमारा MENSURATION का टॉपिक चल रहा है। MENSURATION के अब तक हमने नौ लेक्चर, आठ नौ लेक्चर हमारे डल चुके हैं, जो आज हमारा नेक्स्ट लेक्चर चलेगा। तो आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि आपको पता है जो ये हमारा एक चैनल है ये एक बल्ब की तरह है जो आपके जीवन में नॉलेज का प्रकाश भर देगा। तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब जरूर करें। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कंसेप्ट की ओर, जो आज हम पढ़ाएंगे आपको घन और घनाभ के क्वेश्चन हमारे चलेंगे। तो दोस्तों, जो हमारा टॉपिक आज घन और घनाभ का है। घन और घनाभ में मैंने आपको इसके सारे फॉर्मूले पीछे लेक्चरों में आपको बहुत अच्छे से समझा दिए थे। उन सभी इंपॉर्टेंट फॉर्मूलों का यूज हम क्वेश्चन में करेंगे। बढ़ते हैं क्वेश्चन पर। सबसे पहले हम इजी से क्वेश्चन लेके चलेंगे, इजी से इसका लेवल बढ़ाते जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो पहला क्वेश्चन है हमारा, यदि दो घनों के आयतनों में सत्ताईस अनुपात एक का अनुपात है तो इनकी भुजाओं में अनुपात क्या होगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ईजी सा है। हमें पता है घन का आयतन क्या होता है, घन का आयतन होता है भुजा का स्क्वायर, सॉरी भुजा की क्यूब। जो घन का आयतन है तो भुजा की क्यूब, यानी दो घन मान लिया हमने ए वन और ए टू, ये दो घन है। ठीक है जी, इनका मैं मान लेता ए वन और ए टू, तो इनकी जो इनका आयतन होगा वो कितना होगा, भुजा की क्यूब, यानी कि ए वन की क्यूब अपॉन ए टू की क्यूब। ठीक है जी, इनके जो आयतनों का जो रेशो दिया है इसको, ये तो या आप मान लो we one, आयतन तो हमारा we one और we to हो जाएगा। ठीक है जी, ये आयतन आयतन बराबर होता है यानी कि भुजा की क्यूब, यहाँ से यानी कि ये प्रॉपर्टी बन गई हमारी। यहाँ से क्या दिया है, आयतन दिया है हमारा कितना, पहले का सत्ताईस बटे एक इस रेशो में दिया था, बराबर ए वन की क्यूब बटे ए टू की क्यूब। यहाँ से हमें क्या करना है, ए वन और ए टू की वैल्यू निकाल लेंगे। यहाँ से क्या करेंगे, दोनों पक्षों का क्या ले देंगे, क्यूब रूट ले देंगे हम। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, A one ratio A two की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जब इसकी क्यूब रूट लेंगे सत्ताईस यानी कि तीन की क्यूब, एक का तो एक, यानी कि तीन अनुपात एक। ठीक है दोस्तों, जो यानी कि उनकी भुजाओं का अनुपात कितना हो जाएगा, तीन अनुपात एक। क्वेश्चन सिंपल सा था, घनों के आयतनों का अनुपात दिया है, उनकी भुजाओं का निकालना। जो भी हमारा आयतन और उनकी यानी घन के आयतन और भुजा में जो संबंध होता है उसमें वैल्यू पुट कर दी। संबंध क्या, V one upon V two is equal to हो जाएगा ए वन की क्यूब अपॉन ए टू की क्यूब। ठीक है दोस्तों, यहाँ से ये वाला रिलेशन हम यहाँ पे यूज कर लेंगे और यहाँ से जो इसका मान निकल के आया वो हो जाएगा तीन अनुपात एक। ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर, यानी ऑप्शन कौन सा ठीक है, ऑप्शन हो जाएगा हमारा first, option first is the right answer. बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है, ये भी पहले की तरह ही क्वेश्चन है। यदि दो घनों के आयतनों का अनुपात दिया है सत्ताईस अनुपात चौंसठ, तो उनके संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात, पहले भुजाओं का अनुपात पूछा था, इस बार क्या पूछ लिया, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात निकालो। यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, अनुपात दिया है आयतनों का, तो यहाँ से भुजा का अनुपात निकल जाएगा, यानी कि जो आयतन हमने मान लिया ये, एक मिनट, आयतन हमारा पहला आयतन पहले वाले घन का V one upon V two दूसरे का, तो यानी जो इनका कितना दिया है सत्ताईस अनुपात चौंसठ, ठीक है जी, ये दिया है, यानी कि इसके बराबर ये वैसे वास्तव में इतनी वैल्यू पुट दे रखी ये दी हुई है, यानी कि हमें पता है जो आयतन होता है जो उसका, तो वो कितने, यानी कि जो उसकी भुजा के रूप में यदि इसका मान निकालते तो क्या होता है, ए वन की क्यूब अपॉन ए टू की क्यूब, यहाँ से A one upon A two निकल जाएगा, ए वन यानी कि दोनों पक्षों का क्या कर देंगे क्यूब रूट, क्यूब रूट करेंगे तो ये सत्ताईस यानी तीन का और चौंसठ दो का, सॉरी चार का, यानी कि ए टू यहाँ से आ गया तीन और ए टू कितना चार, ठीक है जी, ये निकल के आ गया। यहाँ से हमने ए वन और ए टू की वैल्यू निकाल ली, समझ तो आया होगा ना कैसे आया है। यानी देखो सत्ताईस को लिख सकते हैं हम, सत्ताईस जो होता है हमारा इस तरीके से होता है तीन की क्यूब, चौंसठ होता है हमारा चार की क्यूब, ठीक है जी, यानी कि इसको हम ऐसे लिख सकते थे तीन की क्यूब बटे चार की क्यूब। और इन दोनों का क्या करते क्यूब रूट ले लेते, जब क्यूब रूट लेते तो ये ये और ये कट जाती, तो इसी प्रकार यहाँ से ये वैल्यू आ गई। अब हमें निकालना क्या है, उन दोनों जो दो घन है उनके पृष्ठ संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात, घन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल होता कितना है, छः गुना भुजा का स्क्वायर, यानी कि हम मान लेंगे पहले वाले का A one upon A two, यानी कि सिक्स ए वन का square upon six A two का स्क्वायर, छः से छः कट जाएगा, ए वन कितना आया हमारा तीन, यानी तीन का स्क्वायर बटे ए टू कितना आया हमारा चार, चार का स्क्वायर, यानी कितना हो गया नौ अनुपात सोलह। ये क्या हो जाएगा आंसर, यानी ऑप्शन कौन सा ठीक है, option third, option third is the right answer. Simple सा क्वेश्चन था, छोटे छोटे फॉर्मूले बेस है, आप देख लो और करते रहो। आगे बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है किसी घनाभ की भुजाओं का अनुपात दिया है, उसका पृष्ठ क्षेत्रफल अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो घनाभ का आयतन क्या होगा। ऑप्शन ये दे दिए हमारे। सिंपल सा क्वेश्चन है, फॉर्मूला बेस है, कैसे करते हैं देखो। घनाभ की भुजाओं का अनुपात दे दिया, यानी कि लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई दी है ये, ठीक है जी। घनाभ है तो तीनों चीज़ होगी, लंबाई भी चौड़ाई भी ऊंचाई भी। तो हमने मान ली लंबाई यानी कि एक्स और जी चौड़ाई यानी बी मान ली हमने टू एक्स, और हमारी ऊंचाई कितनी हो जाएगी तीन एक्स, ठीक है जी। यहाँ से आगे दिया है उनके पृष्ठ क्षेत्रफल, यानी घनाभ का पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है two into L B plus B H plus H L, ठीक है जी। इसकी वैल्यू कितनी दी है एट्टी एट, यहाँ से दो से इसको काट दो कितना यानी फोर्टी फोर, और इनकी वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो। ये क्या हो जाएगा, एल इंटू बी, यानी कि ये हो गया हमारा two x square plus B into H, यानी कि दो तीन छः, छः एक्स स्क्वायर प्लस ये और ये, यानी कि तीन एक्स स्क्वायर बराबर कितना, फोर्टी फोर। अब इन सबको जोड़ देंगे, तीन एक्स स्क्वायर छः एक्स स्क्वायर नौ और दो ग्यारह, यानी ग्यारह x square is equal to कितना, फोर्टी फोर। यहाँ से ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह चौक चवालीस, यानी एक्स स्क्वायर बराबर चार और एक्स बराबर कितना आ गया, दो। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, दो। यानी कि जो ये वैल्यू हो जाएगी हमारी लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई की कितनी कितनी हो जाएगी, यानी कि एक्स कितना हो गया दो, दो दूनी चार और ऊंचाई दो चौक कितना हो जाएगा, दो तिया छः। ठीक है जी, यानी लंबाई दो, हमारी जो चौड़ाई चौड़ाई होगी चार, ऊंचाई कितनी हो जाएगी छः। अब पूछा क्या है, घनाभ का आयतन। घनाभ का आयतन क्या होता है, यानी वॉल्यूम लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, ये तो होता है, यानी कि दो गुना चार गुना छः, छः चौक चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस। ठीक है जी, अड़तालीस सेंटीमीटर क्यूब। ऑप्शन कौन सा ठीक है, ऑप्शन थ्री। ऑप्शन थ्री क्या हो जाएगा, राइट आंसर। ठीक है जी, सिंपल सा क्वेश्चन था, यहाँ से सीधी सीधी वैल्यू पुट करनी थी और फॉर्मूले में रख देनी थी, आंसर निकल जाता था। अब बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, स्क्रीनशॉट ले लो चाहे आप इनके। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन पेपर में आ जाते हैं, ये बहुत अच्छा वाला क्वेश्चन है, थोड़ा सा सही है, इसको समझ लेना। वो सबसे लंबी छड़ की लंबाई ज्ञात कीजिए, दस मीटर लंबी, छः मीटर चौड़ी और चार मीटर ऊंचाई वाले एक होल में रखी जा सकती है। बहुत छोटा सा कंसेप्ट है इसका, आपको इसको डायरेक्ट बताता हूँ, डायरेक्ट कैसे करोगे। तो इसका जो सिंपल सा तरीका है क्या है, इसका फॉर्मूला होता है अंडर रूट एल का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर। ये किसी घन की सबसे लंबी छड़ की हम लंबाई निकाल सकते हैं। तो एल कितनी दी है हमारी, दस प्लस छः का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, इन सबको जोड़ देंगे, सब यहाँ सोल्व करेंगे, दस का स्क्वायर सौ, छः का स्क्वायर छत्तीस, सौ और छत्तीस एक सौ छत्तीस और चार का स्क्वायर सोलह, एक सौ छत्तीस और सोलह यानी एक सौ बावन, कितना हो गया एक सौ बावन। ठीक है जी, यहाँ से इसको जोड़ के कितना आ गया एक सौ बावन। एक सौ बावन कितना होता है, ये होता है हमारा अड़तीस चौका एक सौ बावन, यानी कि इसको चार गुना अड़तीस इस तरीके से लिख सकते हैं। और जब चार को अंडर रूट से बाहर लाएंगे तो कितना दो अंडर रूट अड़तीस। ठीक है जी, ये मीटर, ये इसका क्या हो जाएगा आंसर। सिंपल फॉर्मूला क्या था, किसी भी छड़ की उसकी जो मैक्सिमम हमें लेंथ निकालनी है किसी घन में, तो उसका फॉर्मूला होता है under root L square plus B square plus H square. यहाँ से वैल्यू पुट कर दी, फाइनल आंसर आ गया टू अंडर रूट अड़तीस मीटर। ठीक है दोस्तों, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन है, उस लंबी से लंबी छड़ की लंबाई ज्ञात कीजिए जो एक सोलह मीटर लंबे, बारह मीटर चौड़े तथा दस से दो बटे तीन मीटर ऊंचे कमरे में रखी जा सकती है। ये भी अभी हमने पीछे जो कंसेप्ट
सॉरी दोस्तों, माइक लगाना भूल गए थे इसलिए वीडियो पोस्ट करनी पड़ी। अब आगे देखो, लंबाई दी है कितनी, सोलह मीटर, चौड़ाई दी है बारह मीटर और जो ऊंचाई है दस से ही दो बटे तीन मीटर है। तो देखो कैसे करेंगे, अभी पीछे वाला कंसेप्ट अभी हमने बताया था, यानी क्या होता है हमारा अंडर रूट, सबसे बड़ी लम, जो लंबी से लंबी छड़ की जो हमें लंबाई ज्ञात करनी होती है किसी कमरे में, उसका क्या फॉर्मूला था, under root L square, under root L square plus B square plus H square, यही तो है। वैल्यू पुट कर दो, एल कितना है हमारा सोलह का स्क्वायर प्लस बी कितना है बारह का स्क्वायर प्लस ये कितना हो जाएगा दस या तीस, तीस दो बत्तीस बटे तीन का स्क्वायर। ठीक है जी, ये हमारा यहाँ से इसको सोल्व कर लो, सोलह का स्क्वायर यानी दो सौ छप्पन, बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस, अब ये इसका हो जाएगा यानी बत्तीस का स्क्वायर बटे तीन का स्क्वायर, बत्तीस का स्क्वायर एक हज़ार चौबीस, तीन का स्क्वायर कितना हो गया नौ। अब इसको यहाँ से आगे सोल्व कर लो, चार और छः दस के जीरो, नौ और एक दस के जीरो, तीन और एक चार। ठीक है जी, और प्लस कितना हो गया एक हज़ार चौबीस बटे नौ। यहाँ से क्या करेंगे, इसके बटे में एक एलसीएम ले लिया, यानी कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा आगे नौ चौक छत्तीस, यानी कि छत्तीस सौ प्लस एक हज़ार चौबीस बटे में कितना हो जाएगा पूरा नौ। इनको हम जोड़ लेंगे यहाँ कितना, यानी चार दो छः और चार बटे नौ। छियालीस सौ चौबीस किसका वर्ग होता है सिक्सटी एट का, यानी कि ये बाहर सिक्सटी एट और तीन, तीन का वर्ग नौ, यानी कि जो सबसे बड़ी जो भुजा है लंबी से लंबी, कितनी बड़ी भुजा रख सकते हैं हम अड़सठ बटे तीन मीटर की। यानी इसको आगे सोल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये कट जाएगा हमारा भाई दो, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः और दो बटे तीन मीटर। यानी ऑप्शन कौन सा ठीक है, option number third is the right answer. ठीक है दोस्तों, सिंपल सा क्वेश्चन था। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है किसी घन का विकर्ण रूट बारह सेंटीमीटर है तो उसका आयतन ज्ञात करो। सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आप कमेंट करके बताइए क्या इसका आंसर आएगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो को पॉज करो और उस क्वेश्चन को करो, इसका आंसर बताओ कमेंट करके जल्दी से जल्दी क्या आएगा। आगे बढ़ेंगे फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ठीक है, अब देखते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आप इसको बताना हमें क्या आएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर है, पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या है। पंद्रह सेंटीमीटर भुजा वाले किसी घन में से तीन सेंटीमीटर भुजा वाले कुल कितने घन काटे जा सकते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपको मिल जाते हैं पेपर में। क्या करना है, यानी कि जो बड़े भुजा वाला घन है उसको छोटे भुजा वाले घन से भाग कर दो, हमें पता लग जाएगा कितने घन काटे जा सकते हैं। यानी बड़े भुजा का जो घन, जो बड़े भुजा वाला घन है उसका आयतन क्या होगा, यानी कि बड़े घन का आयतन बटे छोटे घन का आयतन या वॉल्यूम। ठीक है जी, बड़े घन का आयतन यानी भुजा की क्यूब, भुजा कितनी है बड़े की, पंद्रह गुना पंद्रह, क्यूब का मतलब तीन बार मल्टीप्लाई, छोटे की, छोटे घन की भुजा कितनी है, तीन, तीन गुना तीन गुना तीन, तीन पंजे पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह, पाँच पंजे पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, यानी कितने घन काटे जा सकते हैं, एक सौ पच्चीस। कितने, एक सौ पच्चीस। सही है। बस क्या करना था, बड़े वाले घन के जो आयतन है उसको छोटे वाले घन के आयतन से भाग कर देंगे तो हमारे जितने भी <clears throat> घन काटे जा सकते हैं उनकी संख्या निकल के आ जाएगी। तो कितनी आ गई हमारी, एक सौ पच्चीस। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, किसी क्षेत्र में साठ मीटर वर्षा दर्ज की जाती है, बारह मीटर लंबे, दस मीटर चौड़े और पचास सेंटीमीटर गहरे खाली पानी के टैंक में संग्रहित पानी की कुल मात्रा कितनी होगी। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। यानी कि हमें बताना है जो एक टैंक है उसमें जो पानी कितना, पानी की मात्रा कितनी इकट्ठी हुई है, यानी क्या निकालना है, आयतन यानी वॉल्यूम। ठीक है जी, कैसा टैंक है हमारा, ये टैंक हमारा एक घनाकार का टैंक है, क्यों घनाभ के आकार का, क्योंकि लंबाई भी दे दी, चौड़ाई भी दे दी और क्या दे दी, हमारी ऊंचाई भी दे दी। ठीक है जी, तो घनाभ का आयतन निकाल लो। घनाभ का आयतन क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ घनाभ कितना होता है हमारा, L into B into H, ये तो होता है एल, क्योंकि हमें देखो ये तो बस कंफ्यूज करने के लिए दिए हुए हैं, इसका कुछ यूज नहीं होगा। साठ सेंटीमीटर वर्षा दर जो है इसका कुछ यूज नहीं है। लंबाई कितनी है, बारह मीटर, चौड़ाई कितनी है दस मीटर, ऊंचाई कितनी है पचास सेंटीमीटर। अब भैया ये दो लंबाई और चौड़ाई मीटर में है, ये क्या है हमारी सेंटीमीटर में, और जो आंसर दिए हुए हैं वो भी किस चीज़ में है, मीटर में, तो इसको भी मीटर में चेंज कर लेंगे। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर, सौ, तो क्या करेंगे इसको ये सेंटीमीटर में चेंज, सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करने के लिए सौ से भाग कर देंगे, डिवाइड बाई हंड्रेड हो जाएगा। अब क्या करना, जो कटता है उसको काट दो, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगी, बारह पंजे साठ, साठ मीटर क्यूब। तो कितने पानी की मात्रा संग्रहित हुई है, कितनी, साठ मीटर क्यूब। ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ समझ आ गया होगा। सिंपल सा क्वेश्चन था, यानी कुल निकालना क्या था हमें, घनाभ का वॉल्यूम। आंसर कितना, साठ मीटर क्यूब। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है हमारा, एक टंकी जिसकी धारिता आठ हज़ार लीटर है, कितनी धारिता है, आठ हज़ार लीटर के भारी माप, उसके भार की जो माप है थ्री पॉइंट थ्री मीटर यानी कि लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दे दी 3.3 मीटर, 2.6 मीटर और 1.1 मीटर है, तथा इनकी दीवारों की मोटाई 5 सेंटीमीटर है। तो इसके नीचे की तली की मोटाई ज्ञात करनी है। दोस्तों एक बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है एकदम अच्छा, ठीक है, अच्छे से समझना इसको। देखो करते हैं, हमें बाहर की दी हुई है, सारी बाहर की माप दी है 3.3 मीटर, 2.6 और 1.1 मीटर, ये बाहर की माप दे दी। और दीवार की जो मोटाई है कितनी है, 5 सेंटीमीटर है। तो हम क्या करेंगे, हमें नीचे की तली की मोटाई ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले इसको करने के लिए क्या करना है, हमें अंदर की माप निकालनी होगी। अंदर की माप निकालो, अंदर की माप, अंदर की माप क्या हो जाएगी, जब अंदर की माप निकालते बाहर वाले में से क्या करेंगे, जो इसकी मोटाई है उसका दुगना करके घटा देंगे। अब ये जो हमारी दीवार की मोटाई सेंटीमीटर में दी हुई है और जो ये है सारी हमारे मीटर में, तो इनको हम इनको भी सेंटीमीटर में चेंज कर लेंगे, यानी कि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो यदि मैं इसको लंबाई को चेंज करता हूँ सेंटीमीटर में तो कितनी हो जाएगी, 330। और मैंने क्या बताया, अंदर की माप निकालने के लिए जो दीवार की मोटाई है उसकी दो गुना करके उसमें से घटा देंगे, 10 मल्टीप्लाई बाई इसी प्रकार 260 माइनस दस मल्टीप्लाई 110 माइनस एक्स। एक्स क्योंकि हमें नीचे की तलाई, भाई ये हमारी क्या हुई लंबाई, ये चौड़ाई, ये हमें नीचे वाली गहराई तो निकालनी है इसको, क्योंकि ये निकालनी है, इसको हमने क्या मान ली एक्स, ठीक है। इसके बराबर हमें क्या दिया हुआ है, जो दी हुई है धारिता कितने की, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई निकाल ली, यानी धारिता आ गई, यानी कि वॉल्यूम निकलेगा, वॉल्यूम कितना है इसकी धारिता यानी वॉल्यूम 8000 लीटर, यानी इसके बराबर क्या आ जाएगा, ये हमारा 8000 लीटर आ जाएगा, यानी इसके बराबर कितना 8000 लीटर। अब लीटर को भी सेंट मिलीलीटर में चेंज कर लेंगे, क्या हो जाएगा हमारा 1000 और हो जाएगा, यानी कि यहाँ से क्या हो गया हमारा, ये हो गया हमारा तीन सौ, तीन सौ तीस में से 10 गए तो 320 मल्टीप्लाई 250 गुना 110 माइनस एक्स, इसको ऐसे ही रखा, ये हो जाएगा कितना तीन जीरो ए और तीन जीरो ये, ये कितने में किस में हो गया मिली लीटर में, ठीक है दोस्तों, किस चीज़ में हो गया हमारा मिली लीटर में। अब आगे देखो, अब क्या करना है, इसको आगे सोल्व कर लो, ये कितना है, ये है हमारा 320। सोल्व करो, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगी, ठीक है जी, दो जीरो से दो जीरो, और फिर आगे यानी कि कितना होगा बत्तीस गुना पच्चीस मल्टीप्लाई एक सौ दस माइनस एक्स बराबर ये चार जीरो, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस थी पिछहत्तर हो गए, पाँच बज गए, पच्चीस दूनी पचास और दो जीरो ये ऐसी बत्तीस से कटेंगे कितने बार, सौ बार, यानी कितना हो गया एक सौ दस माइनस एक्स बराबर सौ। इसको मैं एक्स को उधर ले गया, सौ को इधर ले आया, यानी कि सौ बराबर एक सौ दस माइनस सौ इज इक्वल टू दस, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ गई हमारी दस सेंटीमीटर। क्या आ गई? दस सेंटीमीटर। ठीक है जी, यही हमें निकालनी थी। ऑप्शन देख लो, ऑप्शन में ये मीटर में दिया है, मीटर मीटर और सेंटीमीटर में है नहीं, तो इसको चेंज कर लो। यहाँ पे इसको मैं यदि सेंटीमीटर को डेसीमीटर में चेंज करूँगा तो दस सेंटीमीटर में कितने डेसीमीटर होंगे, यानी कि एक डेसीमीटर। यानी कि ऑप्शन कौन सा ठीक हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन था। करना क्या था, इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे करेंगे, जो भी हमारी धारिता दी होगी उसके इक्वल यानी कि लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई निकाल लेंगे। और जब हम ये निकाल लेंगे, जो उसकी मोटाई है ना, अंदर की माप जो निकलेगी, अंदर की माप तब निकलती है जो भी हमारी बाहर वाली माप में से जो मोटाई है उसकी दुगनी करके उसमें से घटा देते हैं तो अंदर की माप आ जाती है। और उसी से हमारा ये नीचे वाली, नीचे तले की क्या निकल जाएगी, मोटाई निकल जाएगी। कितनी आ जाएगी, वन डेसीमीटर। ये क्या हो गया हमारा आंसर। अब बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, इसी कंसेप्ट पर एक क्वेश्चन और हम आपको आगे कराते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, लकड़ी के एक बक्से की माप 20 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर है, तो लकड़ी की मोटाई एक सेंटीमीटर है। इस बक्से को बनाने में लगी लकड़ी का आयतन क्या होगा? ये भी पहले वाले कंसेप्ट पे क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन पेपर में आते जरूर है। आप देखो कैसे करेंगे। लकड़ी की ये जो दी है बाहर वाली वीमाई दे दी है, तो हम क्या कर निकाल लेंगे, सबसे पहले अंदर की वीमाई निकाल लेंगे। अंदर की जो लकड़ी के अंदर जो बक्सा है उसके अंदर की वीमाई क्या क्या होगी हमारी, बाहर वाली वीमाई है हमारी बीस, बारह और दस। अंदर की वीमाई, अंदर की माप या वीमा क्या हो जाएगी, मैंने क्या बताया था, जो भी मोटाई है उसका दोगुना करके घटा देते हैं, यानी कि बीस माइनस दो, क्योंकि एक मोटाई एक सेंटीमीटर, इसका दोगुना कितना दो, गुना बारह माइनस दो गुना दस माइनस दो, यानी कितनी हो जाएगी अट्ठारह गुना दस गुना आठ। अंदर की जो अंदर की माप है, अंदर की विमाएँ कितनी, अट्ठारह, अट्ठारह गुना दस गुना आठ होगी। तो हमें लकड़ी, तो बक्से को बनाने में लगी लकड़ी का आयतन ज्ञात करना है, यानी कि क्या करेंगे, जो बाहर वाली विमाओं का आयतन यानी कि बाहर से जो टोटल का आयतन और अंदर वाली विमाओं के आयतन में से घटा देंगे तो हमें लकड़ी, जो भी लकड़ी का आयतन है वो निकल जाएगा। निकाल लो जी कैसे, यानी कि बाहर वाले घनाभ बनता है तीनों चीज़ से, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई से घनाभ, यानी घनाभ का आयतन क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, यानी कि बीस गुना बारह गुना दस में से क्या घटा देंगे, अट्ठारह गुना दस गुना आठ, घटाओ जी कितना हो जाएगा ये बारह बारह दूनी चौबीस और दो जीरो यानी चौबीस सौ अट्ठारह अट्ठे एक सौ चवालीस और एक जीरो ये हो गई, यहाँ से इसको घटाओ जीरो दस छः, यहाँ पे कितने हो गए हमारे तीन, यानी कि हो जाएगा कितना बच जाएगा हमारा नौ, कितना हो गया नौ सौ साठ सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है जी, कितना आ गया नौ सौ साठ सेंटीमीटर क्यूब, यानी ऑप्शन फर्स्ट क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर। सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है, कितना आ जाएगा नौ सौ साठ। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसी घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल छियानवे वर्ग सेंटीमीटर, तो उसका आयतन ज्ञात करना। ये भी बहुत छोटा सा क्वेश्चन है। क्या दिया है, घन का पृष्ठ कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर की वैल्यू कितने के बराबर, छियानवे के। छः से काट दो, छः कम छः कितने बच गए, तीन छः छः छत्तीस, यानी ए स्क्वायर बराबर कितना, सोलह, यानी ए बराबर चार। ए बराबर कितना आ गया हमारा, चार। हमें निकालना क्या था, आयतन। आयतन क्या होता है, भुजा की क्यूब, यानी कि वॉल्यूम हो जाएगा ए की क्यूब, यानी कि चार की क्यूब कितना हो गया, सिक्सटी फोर, ठीक है जी, सेंटीमीटर क्यूब। ये क्या हो जाएगा आंसर। बहुत ही से क्वेश्चन था, इसका आंसर क्या आ जाएगा, सिक्सटी फोर। आगे देखो अब तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक मीटर भुजा वाले घन को तीन बराबर तीन बार सॉरी तीन बार एक अनुपात दो के अनुपात में कम किया जाता है, तो कम हुए घन के एक फलक के क्षेत्रफल का मूल घन के एक फलक के क्षेत्रफल से अनुपात होगा। अच्छा क्वेश्चन है, ट्रिकी क्वेश्चन है थोड़ा सा, ठीक है जी। देखो कैसे करेंगे, एक मीटर भुजा वाले घन को तीन बार एक अनुपात दो के अनुपात में कम किया जाता है, तो कम हुए घन के एक फलक के क्षेत्रफल और जो मूल घन है उसके फलक के क्षेत्रफल का अनुपात बताना है। सबसे पहले हमें जो छोटा घन की हमें भुजा पति होनी चाहिए, भुजा पता होना चाहिए, यानी कि छोटे घन की भुजा क्या होगी भाई, तीन बार कम किया जा रहा है, यानी कि एक अनुपात दो में, फिर एक अनुपात दो में, फिर एक अनुपात दो में, यानी कि इन सब के मल्टीप्लाई वन और इसकी मल्टीप्लाई कितनी हो, दो, दो के दो में, दो के दो में, यानी कितनी आठ, यानी कि जो छोटे जो हमारे छोटे घन की भुजा कितनी हो जाएगी, एक बटे आठ, ठीक है जी। कैसे निकाल ली, तीन बार कम किया गया, यानी तीनों की, यानी कि इनसी इधर इधर मल्टीप्लाई, इधर के इधर के मल्टीप्लाई, तो छोटे घन की भुजा कितनी हो जाएगी, एक बटे आठ। अब हमें निकालना है जो कम हुए घन के फलक का क्षेत्रफल और जो मूल मूल घन है उसके एक फलक का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का रेशो निकालना भाई, यानी कि पहले वाले का जो भुजा होगी ये होगी और मूल है उसकी भुजा कितनी है एक, यानी कि क्षेत्रफल निकालना घन, घन का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा का स्क्वायर, यानी कि एक बटे आठ का स्क्वायर अनुपात एक का स्क्वायर, यहाँ से कर लो एक आठ का स्क्वायर चौंसठ अनुपात एक, यहाँ से क्या आ जाएगा, यानी कि ए वन रेशो सिक्सटी फोर। कितना आंसर हो, कौन सा आंसर हो गया आंसर, यानी ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है दोस्तों, देखो इसको करने के लिए हम बहुत मतलब लेंथी कर सकते थे, बहुत ज़्यादा एक्स एक्स मानकर, लेकिन आप शॉर्ट तरीके से समझ लो, इस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। यानी जितनी बार भी कम किया गया है उतनी बार रेशो में हम मल्टीप्लाई करा लेंगे, यानी कि वन वन, एक की एक में, एक की एक में, यानी कितनी एक, दो की दो में, यानी दो दूनी चार, चार दूनी आठ। यहाँ से क्या होगी, हमें छोटे घन की भुजा निकल जाएगी कितनी, यानी कि पूरे में से, यानी कि ये कितना है वन, एक रे, यानी कि वन रेशो एट का मतलब ये होता है एक बटे आठ, तो हमने इसको एक बटे आठ लिख लिया, यानी कि छोटे घन की भुजा आ गई एक बटे आठ। अब क्षेत्रफलों का हमें अनुपात निकालना था, क्षेत्रफल का अनुपात यानी भुजा का स्क्वायर, भुजा का स्क्वायर करा तो ये आ गया हमारा वन रेशो सिक्सटी फोर। ठीक है दोस्तों, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन है, किसी कमरे में वायु का आयतन 204 घन मीटर है, कमरे की ऊंचाई 6 मीटर है, तो कमरे के फर्श का क्षेत्रफल क्या होगा। बिल्कुल फॉर्मूले पे क्वेश्चन दिया हुआ है, लेकिन इस तरीके के क्वेश्चन पेपर में अक्सर आते हुए हमने देखे हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन के फॉर्मूले आप बहुत अच्छे से याद करना, क्योंकि हमने जो पीछे लेक्चर हुए थे उनमें फॉर्मूले आपको बहुत अच्छे से समझाए थे। तो फर्श का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमने क्या फॉर्मूला बताया था, कमेंट करके बताओ। फर्श का क्षेत्रफल जो होता है वो होता है हमारा फर्श का जो एरिया यानी क्षेत्रफल होता है क्या, यानी कि कमरे का जो कमरे का आयतन होगा, कमरे का आयतन बटे कमरे का आयतन बटे कमरे की ऊंचाई, कमरे की ऊंचाई। अक्सर बच्चों के ये फॉर्मूले भूल जाते तो बहुत अच्छे से आप इनको याद करो, अच्छे से याद होने चाहिए, बार बार इनके रिपीटिशन करके याद करते रहो। दिन में एक दो या दो या तीन बार इनको जरूर पढ़ लिया करो तो आपका ये अच्छे से याद हो जाए। तो कमरे का आयतन 204 और कमरे की ऊंचाई कितनी थी, 6 मीटर। यहाँ से इसको भाग कर लेते हैं, यानी कि कितना हो जाएगा छत्तीस अट्ठारह और छः चौक चौबीस, यानी चौबीस मीटर स्क्वायर। ये इसका क्या हो जाएगा आंसर, यानी ऑप्शन 4। सीधा सीधा फॉर्मूले पे था, यानी कमरे का आयतन बटे कमरे की ऊंचाई की वैल्यू पुट करी, आंसर आ गया चौंतीस मीटर स्क्वायर। यदि आपको फॉर्मूला याद था तो आप इसको पाँच सेकंड में ही इसका आंसर निकाल के पेपर में करके आ सकते थे। ठीक है दोस्तों, बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक सम चतुर् चतुष्फलक का प्रत्येक किनारा चार सेंटीमीटर है तो इसका आयतन क्या होगा। ये भी सीधा सीधा फॉर्मूले पे बेस्ड क्वेश्चन है, आपको इसीलिए मैं कह रहा हूँ फॉर्मूले बहुत अच्छे से याद होने चाहिए। तो चतुष्फलक जो समचतुष्फलक है उसका आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है हमारा यानी किनारे का जो किनारे का किनारा है उसका क्यूब बटे छः अंडर रूट दो। बस ये सिंपल सा फॉर्मूला है। यदि आपको फॉर्मूला याद है तो आप इस क्वेश्चन को दो से तीन सेकंड में करके आ सकते हो। वैल्यू पुट कर दो, वैल्यू पुट करने पर यानी कि चार चार की क्यूब बटे छः रूट दो, चार की क्यूब कितनी चौंसठ बटे छः रूट दो। अब इसको काट लो, देख लो यहाँ से कितनी बार कट जाएगा हमारा, ये कट जाएगा हमारा तीन और ये कट जाएगा थर्टी टू, यानी कितना आ जाएगा बत्तीस दो रूट दो इतना। ठीक है जी, सेंटीमीटर क्यूब में ये इसका क्या आंसर आ जाएगा, यानी कि समचतुष्फलक का जो के वॉल्यूम होता है कितना, ए की क्यूब बटे सिक्स रूट टू। ए की वैल्यू रख दी कितनी थी, यानी ए क्या किनारा, किनारा कितना चार, चार की क्यूब बटे ने चार की क्यूब चौंसठ, चौंसठ बटे सिक्स रूट टू। यहाँ से दो से दोनों काट लिए, यहाँ से ये फाइनल आंसर इतना। इसको आगे वसूल कर सकते हैं, लेकिन ऑप्शन में यहाँ तक जहाँ तक भी दिया होगा उस तरीके से हम इसको कर लेंगे। आपको फॉर्मूले मैं बार बार कह रहा हूँ बहुत अच्छे से याद होने चाहिए। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर देखो, अच्छा क्वेश्चन है। एक घनाभ की लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई का अनुपात दिया है उन्नीस अनुपात ग्यारह अनुपात तेरह। यदि लंबाई ऊंचाई से तीस सेंटीमीटर अधिक है तो घनाभ का आयतन ज्ञात करना है। करो जी, यानी कि एल अनुपात बी अनुपात एच का जो रेशो है उन्नीस अनुपात ग्यारह अनुपात तेरह। आगे का है चौड़ाई जो है, चौड़ाई चौड़ाई कौन सी है हमारी, ये इन्होंने कहा क्या कहा है, लंबाई ऊंचाई से, सॉरी लंबाई जो है ऊंचाई से तीस अधिक है। लंबाई उन्नीस है, ऊंचाई कितनी है तेरह, तो लंबाई ऊंचाई से कितनी अधिक है यहाँ पर छः, छः बराबर किसके दिए है तीस के, यानी इसका कितने गुना पाँच गुना। तो इसी प्रकार जो हमारी एल भी क्या हो जाएगी उन्नीस गुना पाँच, ठीक है जी, यानी कि उन्नीस पंजे पचानवे। चौड़ाई कितनी ग्यारह गुना पाँच, ग्यारह पंजे पचपन। एच यानी हाइट तेरह गुना पाँच, तेरह पंजे पैंसठ। हमें निकालना क्या था घनाभ का आयतन। घनाभ का आयतन क्या होता है वॉल्यूम ऑफ घनाभ एल बी एच, यानी कि L into B into H हो जाता है। इनकी वैल्यू पुट कर दो, एल कितना पचानवे गुना बी कितना हो जाएगा पचपन गुना सिक्सटी फाइव। अब इन सब की गुना जो होगी वही आंसर हो जाएगा। अब देखो भाई दो दो और छः नंबर है, मतलब ये हमारे कितने दो दो टर्म ये, दो टर्म ये, दो टर्म ये, तो इस ये तो पता लगा छः डिजिट का नंबर आएगा जो भी मल्टीप्लाई करके आएगा। एक तो ये देख लेना छः टर्म इसमें भी नहीं है, ये पाँच का है, ये भी पाँच का है, ये छः का और ये छः का, यानी कि ये दो तो होने से गए। अब ये इन दोनों में देखेंगे। अब देखो लास्ट टर्म देख लो सबकी, पाँच एक पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, यानी कि अब देखो भाई पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, यानी कि यूनिट डिजिट क्या होगी पाँच, पाँच तो इसमें यूनिट डिजिट पे है नहीं, तो बच गया क्या इसमें पे है, तो यही क्या हो जाएगा हमारा आंसर। इस तरीके से हम अपना टाइम बचा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये सिंपल सा क्वेश्चन था। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है एक घनाभ की चार दीवारों का क्षेत्रफल चार सौ वर्ग सेंटीमीटर, इसकी लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर, उसकी ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है, तो इसकी चौड़ाई क्या होगी, यानी चौड़ाई की वैल्यू निकालनी है। सिंपल ये भी हम फॉर्मूले से कर सकते हैं। फॉर्मूला क्या होता है हमारा, फॉर्मूला होता है चार दीवारों के लिए घनाभ का formula two H L plus B, इसके बराबर कितनी दी है चार सौ। ठीक है जी, यहाँ से क्या निकालना है हमें, दो से कट जाएगा, कितना आ जाएगा दो सौ। एच की वैल्यू कितनी दी है हमारी आठ, एल कितने दिया है पंद्रह प्लस बी बराबर ये हो गया हमारा दो सौ। आठ से इसको काटेंगे यानी पच्चीस अट्ठे दो सौ, यानी पंद्रह प्लस बी बराबर कितना हो गया पच्चीस, और बी बराबर पच्चीस माइनस पंद्रह यानी दस सेंटीमीटर। यानी ऑप्शन कौन सा ठीक है, option number four is the right answer. Simple सा फॉर्मूला पर बेस क्वेश्चन था, यानी कि जो चार दीवारों का किसी घनाभ के चार दीवारों का क्षेत्रफल क्या होता है two into H into L plus B is equal to कितना दिया था चार सौ। यहाँ से कैलकुलेशन करके बी की वैल्यू निकाल ली, कितना आ गया हमारा दस सेंटीमीटर। ये क्या होगा हमारा आंसर। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन है थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर भुजा वाले घन का आयतन ज्ञात करना। ऑप्शन ये दे दिए हमारे, चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं साइड हो जाता हूँ। आप इस क्वेश्चन का हमें सॉल्यूशन यानी कमेंट करके इसका आंसर बताइए क्या इसका आंसर आएगा। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ में। तो दोस्तों मैं फिर आप मतलब आप इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। जो वीडियो है हमारे अपने दोस्तों में शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो ना भूलें, क्योंकि आप हमारे परिवार को जितना ज़्यादा बढ़ाएंगे आपको आपका भी और हमारा भी फ़ायदा होगा और बच्चों का भी फ़ायदा होगा जो हमारे साथ जुड़ेंगे उनको अच्छा कंटेंट मिल सकेगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।